आप थोड़ा एक्सपरिमेंट करो एक किताब एक पेज ही पड़ो और पढ़ने के बाद ध्यान करो एक हपता दूसरे हपता पढ़े बिना ध्यान करो आपका वह का डिफरेंस देख लो है न तो मैं जवाब दू उसके पहले आप खुद ही ये एक्सपरिमेंट कर लो आपको खुद ही पता चल जाएगा लाला जी महराज का भी कहना है कि ध्यान के बाद यदि हम कुछ नहीं पड़ें तो ध्यान की असर इतनी ज्यादा नहीं रहती है अब ये ट्रूथ इटर्नल में लिखा है ये जो बाबुजी महराज लाला जी को इंट्रोडूस कर रहे हैं वो चैप्टर में आई ये तो आप देख सकते हैं वहाँ पर कि साधना के बाद कुछ पढ़ाई भी हो जाए इसे शाधना के पहले भी हम जब पढ़ाई करते हैं तो एक तरह का मूड बन जाता है इसे एक तरह का अंदर से महल बदल जाता है इसलिए कुछ पढ़े तो अच्छा हो जाता है हम लोग क्या करते हैं मैं तो सुबह विस्पर पढ़ देता हूं या डेली डिफलेक्शन पढ़ देता हूं और उसके बाद ज्यान कर लेते हैं इसे झाल